हेलो जी नमस्कार, welcome to EduFiber education. मैं अजय सर आज आपके लिए JSSC CGL 2023 में कंप्यूटर में टॉप 20 क्वेश्चन का संग्रह लेकर के आ गया हूं। जैसे कि हमने पिछले क्लास में एक से लेकर के क्या आठ तक का जो भी previous year selected VVI question top 20 question हमने एक साथ मॉक टेस्ट करा, उसी प्रकार से आज हम लोग क्या कंप्यूटर सेट क्लास नाइन में सेट नाइन को बर्बाद करते हैं। चलिए आते हैं, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कंप्यूटर सेट नाइन, जो कि आपका टॉप ट्वेंटी क्वेश्चनों का संग्रह होता है। और सबसे पहले बेटा आप देखते हैं, अगर आप नए हो तो कम क्या करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और सारे वीडियो को बढ़िया से देखो, ताकि आपका जो है JSSC CGL में आपका कंप्यूटर में क्या है कि टॉप ट्वेंटी ला सकते हो आप, ठीक है, और अपना सपना पूरा कर सकते हो। तो सबसे पहले देखते हैं आज का पहला प्रश्न, आज सेशन स्टार्ट करते हैं। चलिए देखते देखिए क्या है। सबसे पहला प्रश्न आपके सामने है कि ऑटोमेटिक कैलकुलेटर क्या किस पीढ़ी यानी किस जनरेशन का उदाहरण है। आपका जो ऑटोमेटिक क्या कैलकुलेटर है वो किस पीढ़ी का है, प्रथम पीढ़ी का, द्वितीय पीढ़ी का, तृतीय पीढ़ी का या पंचम पीढ़ी का। तो आपका जो ऑटोमेटिक कैलकुलेटर है बेटा वो प्रथम पीढ़ी का क्या है, कैलकुलेटर है, यानी फर्स्ट जनरेशन का जो आपका होगा वो ऑटोमेटिक कैलकुलेटर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न आपके सामने क्या है। देखिए सीपीयू क्या है, सीपीयू है ना, सीपीयू को कितने भागों में बांटा गया है। यहां पर देखिए आपको यहां दिया हुआ दो, तीन, चार, पांच। तो आपका जो सीपीयू है उसे कितने भागों में बांटा गया है, तो बेटा उसे तीन भागों में बांटा गया है। क्या, तीन भागों में बांटा गया है। चलिए देखते हैं, सबसे पहले आपका क्या है, ये सीपीयू है ना, इसे तीन भागों में बांटा गया है। कितने भागों में, तीन भागों में। तो सबसे पहला क्या है आपका जो हो जाएगा, आपका हो जाएगा सबसे पहला यूनिट जो है कंट्रोल यूनिट, क्या हो जाएगा, कंट्रोल। फिर दूसरा जो आपका हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, इमीडिएट एसेस स्टोर, ठीक है, ये आपका दूसरा हो जाएगा। और ये जो आपका तीसरा हो जाएगा क्या हो जाएगा, अरिथमेटिक, अरिथमेटिक एंड लॉजिक, क्या है, लॉजिक स्टोर, है ना, ये हो जाएगा आपका तीन। क्या सीपीयू को तीन भागों में बांटा गया है। सबसे पहला क्या है, कंट्रोल यूनिट है, दूसरा क्या है, इमीडिएट एसेस यूनिट है यानी स्टोर है, और तीसरा क्या है आपका, जो तीसरा होगा वो आपका क्या कौन सा होने वाला है, तो आपका एरिथमेटिक एंड लॉजिक स्टोर होने वाला है। यानी सीपीयू को कितने भागों में बांटा गया है, तो तीन प्रकार हैं। क्या, तीन प्रकार बता दिया मैंने आपको, याद रखो ये बहुत ही वीवीआई प्रश्न है। चलिए अगला क्या है, फ्लैश ड्राइव। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट होने के साथ साथ ये बहुत ही इजी प्रश्न है। क्या है, इजी प्रश्न है। क्या फ्लैश ड्राइव को लोकप्रिय रूप से जाना जाता है? भाई किससे जाना जाता है, उसे क्या बोलते हैं, माइक्रो प्रोसेसर बोला जाता है, रैम बोला जाता है, रोम बोला जाता है, या पेन ड्राइव के नाम से जाना जाता है। तो आपका जो राइट आंसर होने वाला है वो है आपका पेन ड्राइव, जो आप लिए चलते हो, सारा स्टोर करके रखते हो बेटा, वो जो फ्लैश ड्राइव है वो फ्लैश ड्राइव को हम लोग क्या कहते हैं, पेन ड्राइव के नाम से जाना जाता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्न में से एटीएम, देखिए आपका एटीएम हो, एटीएम हो, चाहे सेल हो, सेलफोन हो, चाहे स्मार्ट कार्ड हो, जो भी हो, इस प्रकार का कंप्यूटर है बेटा, उसमें वो किस प्रकार का कंप्यूटर है, तो देखिए एक प्रकार से digital computer, hybrid computer, embedded computer या सुपर कंप्यूटर। तो आपका जो एटीएम हो, चाहे सेलफोन हो, चाहे स्मार्ट कार्ड हो, ये इसमें किस प्रकार का कंप्यूटर लगा रहता है, तो वो आपका हो जाएगा एम्बेडेड कंप्यूटर होता है, वो बहुत हाईटेक होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि प्रिंट के लिए कौन सा मेनू सिलेक्ट किया जाना है। कितना इजी प्रश्न है और आप यूज करते हो। बताओ, जो आप प्रिंट करते हो तो उसके लिए किस मेनू में जाते हो, एडिट मेन्यू में, स्पेशल मेनू में, फाइल मेनू में या टूल्स में जाते हो? बताओ कमेंट करके फटाफट। ये बहुत ईजी प्रश्न है आपके लिए। बताइए कि प्रिंट के लिए आप कौन सा मेनू को सिलेक्ट करते हो, क्या करते हो, सिलेक्ट करते हो, तो आपका हो जाएगा फाइल मेनू। किसको सिलेक्ट करते हो, फाइल मेनू को सिलेक्ट करते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्न में से भारत का क्या पहला गीगा, क्या है, पहला गीगा स्तर का सुपर कंप्यूटर कौन सा है? और इससे पहले मैंने आपको जापान का सुपर कंप्यूटर के बारे में बताया चुका था। फुगाकू कहाँ का कंप्यूटर है भाई, सुपर कंप्यूटर जापान का है, है ना। परम कहाँ का है, इंडिया का है। इसी प्रकार से मैंने अरब का कंप्यूटर के बताया बताया था सुपर कंप्यूटर के बारे में, इटली के सुपर कंप्यूटर के बारे में बताया था। तो यहाँ जो प्रश्न आपसे पूछ रहा है क्या है कि भारत का पहला गीगा, गीगा स्तर का सुपर कंप्यूटर, भाई one giga equal to what, comment करके बताओ। तो क्या है, वन गीगा है ना, वन गीगा इक्वल टू हो जाएगा क्या, नाइन गोल लगा दो पीछे जीरो, है ना। चलिए, तो वो गीगा स्तर का जो सुपर कंप्यूटर था वो भारत का कौन था, वो परम 2000, परम 5000 या परम 800, 8000 या परम 10000। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा सी। ये जो था वो कितना पहला गीगा स्तर का सुपर कंप्यूटर था भारत के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पहली कंप्यूटर भाषा कौन सी विकसित की गई थी। सबसे पहले आपका जो पहले पहल जो कंप्यूटर भाषा था वो सबसे पहले विकसित की गई थी किसको, कोबोल को, बेसिक को, फोर्ट्रॉन को या फिर पास्कल को। तो आपका जो राइट आंसर होने वाला है क्या, वो हो जाएगा आपका फोर्ट्रॉन। सबसे पहले इसी भाषा को, इसी लैंग्वेज को जो है उपयोग किया गया था, विकसित किया गया था। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए क्या होने वाला है बेटा, जो मैं बता रहा हूं ये आपके लिए बहुत ही बीबीआई क्वेश्चन है और इस बार का सीजीएल एग्जाम में अगर आपका 20 कंप्यूटर में नहीं आया तो मैं कंप्यूटर पढ़ाना छोड़ दूंगा। जो भी मैं बता रहा हूं सिलेक्टेड बीबीआई क्वेश्चन लेकर के और प्रीवियस और सारा क्वेश्चन है। ठीक है, तो देखो क्या है कि जावा कंप्यूटर अनुवाद करता है। भाई जो आपका जावा कंप्यूटर, जावा क्या है, कंप्यूटर लैंग्वेज है। तो जो जावा कंप्यूटर अनुवाद करता है किसका? देखो यहाँ पर स्रोत कोड को क्या करता है, असेंबली कोड में, या फिर स्रोत कोड को क्या मशीन कोड में, या फिर असेंबली कोड को क्या करता है मशीन कोड में, या स्रोत कोड को किसमें, बाइट कोड में वो क्या करता है, अनुवाद करता है। ठीक है, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। स्रोत कोड को वो बाइट कोड में क्या करता है, उसको अनुवाद कर देता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, निम्न में से इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन, ठीक है, ये क्या है, आईपी, आईपीवी सिक्स, यानी ये जो सिक्स है ये उसी प्रकार से आपका क्या हो सकता है, वर्जन फोर हो सकता है, वर्जन वन हो सकता है, वर्जन थ्री हो सकता है। इस प्रकार से यहाँ पर आपसे पूछा है कि इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन सिक्स में कुल कितने बिट का होता प्रयोग होता है। आपका जो वर्जन इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन सिक्स है उसमें कितने बिट्स का प्रयोग होता है, तो बेटा उसमें होता है एक सौ अट्ठाईस बिट्स का। कितने का, एक सौ अट्ठाईस बिट्स का। लेकिन आपको ये कमेंट करके बताना होगा कि चलो ये क्या है, इंटरनेट प्रोटोकॉल क्या वर्जन फोर, वर्जन फोर में कितने बिट का प्रयोग होता है, ये कमेंट करके बताओ फटाफट। ठीक है, तो आपका ये जो वर्जन फोर है ये कितने बिट्स का है, मैंने सिक्स का बता दिया कि सिक्स का वर्जन क्या हो जाएगा, वन ट्वेंटी एट हो जाएगा। तो वर्जन फोर का क्या होगा कमेंट करके बताना। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि बैकअप क्या है, अपने नेटवर्क में और अधिक घटक जोड़ना या फिर डेटा बचाने के लिए इसे मूल स्रोत से कॉपी करके दूसरी जगह पर रखना बैकअप है, या फिर नए डेटा से पुराना डेटा को फिल्टर करना, या फिर टेप डेटा को एक्सेस करना बैकअप है। तो बेटा बैकअप क्या है, तो बैकअप जो है वो आपका बी हो जाएगा कि डेटा बचाने के लिए से मूल स्रोत से कॉपी करके दूसरी जगह पर रख लेना, यानी बैकअप रख लेना कि अगर ये डिलीट भी हो जाए तो ये स्टोर हमारे पास रहेगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि इंटरनेट प्रोटोकॉल यानी क्या, आईपी है ना, आईपी है ना, इंटरनेट प्रोटोकॉल कौन सा संस्करण इंटरनेट पर सर्वाधिक व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है। ये जो क्या है, ये आईपी है ना, आईपी भी, that means internet protocol version, version यहाँ दिया है वन थ्री फोर सिक्स, मैंने इसको बताया भाई इसका कितना एक सौ अट्ठाईस है, बताया अभी आपको। उसके बाद यहाँ पर जो सर्वाधिक व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है वो आपका हो जाएगा सी हो जाएगा, राइट आंसर सी। और मैंने कमेंट करके ने बोला था कि जो आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन जो फोर है वो कितने बाइट्स का है, तो आपका क्या हो जाएगा, इंटरनेट क्या है, इंटरनेट प्रोटोकॉल है ना, इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन क्या है, वर्जन जो फोर है वो आपका 32 बिट्स का है। कितने का है? 32 बिट्स का है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग वेब पेज लिखने के लिए किया जाता है। वेब पेज लिखने के लिए आप क्या प्रयोग करते हो, किसका प्रयोग करते हो? तो यहाँ देखो H T M L, P T P, U R L या फिर एच टी टी पी होगा। तो बेटा आपका जो राइट आंसर होगा वो आपका हो जाएगा एच टी एम एल। क्या? एच टी एम एल। तो एच टी एम एल किसे कहते हैं? देखो यहाँ पर, चलो हम लिख लिख लेते हैं एच टी एम एल, ठीक है। चलो एच टी एम एल है ना, एच टी एम एल का आंसर हो जाएगा आपका क्या? हाइपर, क्या हो जाएगा? Hyper text mark markup language. क्या हो जाएगा? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। क्या हो जाएगा? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, यानी एच टी एम एल का फुल फॉर्म हो गया क्या? एच टी एम एल का फुल फॉर्म हो गया आपका हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। तो इसे गौर से देखो, बढ़िया से पढ़ो। देखो एक क्वेश्चन के साथ दूसरा क्वेश्चन भी आ गया। अगर आपसे पूछा जाए कि what do you mean by H T M L या फिर एच टी एम एल का अर्थ क्या होगा, एच टी एम एल का फुल फॉर्म क्या होगा, तो क्या हो जाएगा? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सा ब्राउजर नहीं है। लो जी कितना आसान है, और ये आपके लिए बहुत ही बीबीआई क्वेश्चन है और आसान, एकदम इजी आसान है ना। देखो इसमें से कौन ब्राउजर नहीं है, क्या नहीं है? ब्राउजर नहीं है। तो देखो यहाँ ओपेरा भाई ब्राउजर है, विवाल्डी भाई ब्राउजर है, गूगल ऐप बेटा ये नहीं है, मोजिला फायरबॉक्स बेटा ये भी क्या है? ब्राउजर है। तो यहाँ आपसे पूछा गया कि ब्राउजर नहीं है, कौन ब्राउजर नहीं है, कौन ब्राउजर नहीं है, कमेंट करो फटाफट। तो देखो आपका जो गूगल ऐप्स है वो एक ब्राउजर नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फटाफट देखते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने क्या है कि निम्न में से किस प्रकार के मेनू को ड्रॉप डाउन, क्या ड्रॉप डाउन मेनू भी कहते हैं? बेटा ड्रॉप डाउन मेनू किसे कहा जाता है? तो देखो यहाँ पर क्या है, फ्लाई आउट है, कैस्केडिंग है, पॉपअप मेनू है या फिर फुल डाउन। तो आपका जो ड्रॉप डाउन मेनू के नाम से जाना जाता है वो आपका पॉपअप मेनू को भी जाना जाता है, ठीक है। आपने अभी तक कितना आपने सही कर लिया है ये कमेंट करके फटाफट बताओ, ठीक है। चलो तब तक बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। DBMS, what do you mean by DBMS, what is the full form of DBMS, ठीक है। देखो इधर क्या है, डी डीबीएमएस ना, डीबीएमएस बेटा ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा डेटा बेस्ड, क्या हो जाएगा, data based मैनेजमेंट सिस्टम, क्या हो जाएगा? डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ये डीबीएमएस का फुल फॉर्म हो गया। और ये जो डीबीएमएस है उसमें एक तालिका के कॉलम में अगर हम बात करें तो उसे क्या कहा जाता है? डीबीएमएस को अगर हम बात करें एक कॉलम में तो उसे क्या कहा जाता है? टपल कहा जाता है, एट्रीब्यूट कहा जाता है, एंटिटी कहा जाता है या फिर डिग्री कहा जाता है। तो आपका जो डीबीएमएस है वो डीबीएमएस को बोला जाता है गुण हिंदी में, और इंग्लिश में एट्रीब्यूट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एट्रीब्यूट कहा जाता है। यानी आपका जो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है उसे हम अगर तालिका में बात करें, कॉलम में बात करें तो उसे हम क्या कहते हैं? एट्रीब्यूट कहते हैं। क्या कहते हैं? एट्रीब्यूट कहते हैं। ठीक है, ये आपके लिए बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है। क्या है? बहुत ही वीवीआई, इस प्रकार का प्रश्न जो आपको 100% आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन स्मार्ट कार्ड है। बेटा क्या है? जो आपका स्मार्ट कार्ड है ना वो क्या है? एक प्रकार से माइक्रो प्रोसेसर कार्ड है, या स्पेशल पर्पज कार्ड है, या सॉफ्टवेयर हैंडलिंग के लिए प्रोसेसिंग यूनिट का कार्ड है, या फिर प्रोसेसिंग यूनिट में डेटा स्टोरिंग के लिए मेमोरी है। तो आपका जो स्मार्ट कार्ड है ना वो क्या है? वो एक प्रकार से माइक्रो प्रोसेसर कार्ड है। आपका जो स्मार्ट कार्ड है वो क्या है? माइक्रो प्रोसेसर कार्ड है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि ई प्रोम है ना, ई प्रोम, देखो ई प्रोम का पूरा नाम क्या है? इससे पहले मैंने आपको शायद सेट फाइव या फोर में ये क्वेश्चन बताया था, ई प्रोम क्या है, ए प्रो प्रेम क्या है, ये सब बताया था। ठीक है, तो ई प्रोम जो है देखो erasable programmable read only memory है। ठीक है, या फिर electronic programmable read only memory है। देखो ध्यान रखो कि आपको ये पता है, क्या है ये पता है कि रोम का फुल फॉर्म क्या होता है, यानी रीड ओनली मेमोरी। देखो कॉमन है सब में, क्या रीड रीड ओनली मेमोरी है ना रोम। अब ईपी यानी ये जो ईपी है, ठीक है, इसको याद रखो, ये होता है इरेजिबल। क्या है? इरेजिबल, ये है था प्रोग्रामेबल, यानी क्या हो जाएगा, जो erasable programmable read only memory होता है उसे आसानी से मिटाया जा सकता है। अगर ये इसे डिलीट कर दिए तो इसके आगे और फिर हमें नहीं मिलेगा, यानी ये सेफ में नहीं रहता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा erasable programmable read only memory, that's means EPROM. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि कंप्यूटर और कीबोर्ड के मध्य के कम्युनिकेशन ट्रांसमिशन सम्मिलित रहता है। भाई क्या रहता है इसमें? तो automatic, half duplex, full duplex या सिंप्लेक्स होता है। तो आपका जो कंप्यूटर और कीबोर्ड के मध्य के कम्युनिकेशन ट्रांसमिशन को क्या सम्मिलित रहता है? तो बेटा वो आपका सिंप्लेक्स रहता है। क्या रहता है? सिंप्लेक्स रहता है। बहुत ही इजी प्रश्न है, आप इसे करते चले जाओ फिर आप पाओगे कि ये बहुत ही मस्त है। चलो, किसी स्टोरेज क्या है, किसी स्टोरेज लोकेशन को आइडेंटिफाई है ना करने के लिए प्रयुक्त नाम या नंबर को क्या कहते हैं? उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं वाइट कहते हैं, रिकॉर्ड कहते हैं, एड्रेस कहते हैं या प्रोग्राम कहते हैं। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो एड्रेस होता है। क्या उसको एड्रेस बोला जाता है? चलो इधर देख लेता हूं, ठीक है, एड्रेस उसको बोला जाता है क्या? मेमोरी एड्रेस बोला जाता है, ठीक है, मेमोरी एड्रेस बोला जाता है, यानी एड्रेस, ठीक है। प्रयुक्त नाम या नंबर को क्या बोला जाता है? तो मेमोरी एड्रेस के नाम से जाना जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं फटाक से। चलिए देखिए, पोजिंग सॉरी पेजिंग लागू किया गया है किसमें? पेजिंग जो है वो लागू किया जाता है आपका किसमें? प्रचालन ऑपरेटिंग सिस्टम में किया जाता है या फिर हार्डवेयर में या सॉफ्टवेयर में या उपयुक्त सभी में। तो आपका जो पेजिंग होता है वो किसमें लागू होता है बेटा? आपका वो होता है हार्डवेयर में लागू होता है। किसमें होता है? तो हार्डवेयर में। तो आपने देख लिया कि टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन कितना धुआंधार तरीके से ये खत्म हो गया है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आज का सेशन आपको कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आज का सेशन आपको अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक कर दें, साथ में आप क्या करो अपने बढ़िया बढ़िया कमेंट करो और अंत में ये बताओ कि आपका आज टॉप ट्वेंटी में कितना नंबर आया है, टॉप ट्वेंटी में आपने कितना नंबर अभी तक कर लिया है, आप कमेंट करके फटाफट बताओ। और साथ में दोस्तों को शेयर जरूर करना ताकि उनका भी कल्याण हो जाए, इस बार का सीजीएल वो भी निकाल ले। और सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो आप बिना बोले कर ही देते हो, साथ में अगर नहीं तो फिर भी कर देना आप, ठीक है। चलिए आज का सेशन यहाँ पर समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। ओके।